वालो गाईस बहुत वह स्वागत है आप सभी का मेरी योटुप चनल में दोस्तों आसका वीडियो जा है हम मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं किस तरह से जो है हम जो 3D हैमर है वह अपने वीडियो पे जो है हम रिपलेस करेंगे तो दोस्तों मेरा लाश जो वीडियो उसको कर लेता हूँ और यह हमेंने से यहां से ड्रै कर के यहां तो दोस्तों यह हमारा वीडियो फूटेज है जो लास्ट वीडियो में मैंने जो अपना हैमर है उसको मैंने रिमॉप किया था तो यह वीडियो फूटेज है आप देख सकते हैं फिलाल इसमें जो है मैंने रिवर्स जो है वह अपलाई नहीं किया है तो यह हमारा जो है बेसि हमर है उसको हमको इंसेट करना है तो दोस्तों इसके लिए सबसे पहले तो आपको एक 3D element जो है आपके जो Adobe Autorafix है इसमें वीडियो को पाइलेट का जो है element 3D plugin इंस्टॉल रहना चाहिए तो वो मेरे पास में कैसे इंस्टॉल करना है आप YouTube पे बहुत सारा वीडियो जो है सर्च करेंगे तो मिल जाएगा और आप वीडियो को पाइलेट का 3D element टैक जो है वो डाल सकते हैं Cinema 4D में भी कर सकते हैं मगर फिलाल जो है आज का वीडियो जो है मैं element 3D में किस तरह से किया है वो मैं बताऊंगा इसके बाद जो है दोस्तों आप नेट पे जो है फ्री 3D लिएए उसको हम इंपर्ट कर लेते हैं mayoría उम्मुबब है हमारा स्टिंग एन 10 इसको भी हम तो यह किरिवेष में और यह रिवर्ट में घिए तो अब हम क्या करेंगा है यह ऊरेजिनल इसको हमने रिवर्ट यहां हम नीचे टाइम पर जाएंगे तो यहां इनेबल टाइम रेंटिंग के नीचे रिवर्स लेर में आ जाएगा ठीक है तो अब जो है दोस्ता हमारा जो यह भी वीडियो है यह रिवर्स हो चुका है अब हमको जो है हमको यहां पर मोशन ट्रैक करना है हमारे हैमर को ताकि हम जो 3D हैमर य जो लेर है इसको हम चलेक कर लिए जो हमारा ओरीजनल है और इसके बाद में यहां ट्रैक मौसम पर क्लिक करेंगे और इसके बाद में रोटेशन और स्केल इसको भी चेक कर लेंगे ठीक है अब थोड़ा सा हम जो है जूम कर लेते हैं और हमको जो है कहां से इनिमेशन मतलब कि इसको ट्रैक करना है तो जहां से हमारा है मर शो हो तो हम एक काम करते हैं इसको लास्ट पोजिशन में ले जाते हैं तो अब जो है हमारा जो टाइम लाइन है वो पूरे लास्ट पोजिशन में है और हमको जो है इसका जो दो पॉइंट है दो पॉइंट को ट्रैक करना है तो यहां से मैं पकड़के जो हैमर है उसका इस पॉइंट को यहां पर हम लग देते हैं और उसके बाद में जो दूसरा पॉइंट है इसको हम है हैमर का जो नीचे वाला परसंट है पॉइंट है तो यह हो गया हमारा अब जो है दोसको यहां थोड़ा काम स्लो करना है हमको हमको पूरी अच्छे तरीके से जो है इसको ट्रैक करना है तो हम क्या करेंगे यहां पर यहां एक है क्योंकि हमने last मिलिया है तो पीछे से हमको आगी के और जो है इसको track करना है तो यहां पर एक है यह play का option है तो automatic play होगा मगर इसमें साइट कहीं miss भी हो सकता है इसलिए हम इसको क्या है एक एक frame by frame इसको track करने के कोशिस करेंगे ठीक है और जहां अगर हमें लगे की position कहीं out हो रहा है तो उसको हम correct भी कर सकते हैं तो यह थोड़ा process है तो हम यहां से ठीक है इसको point by point करते हैं ठीक है है यहां से थोड़ा हमारा जो point है यह out हो रहा है कि तो इस सारे point जो है इसको आपको जो है एकुरेट position में लाना है ताकि जो है आपका जो tracking है वो सही हो पाए सो काई हमको जो है स्रिफ यहां तक track करना है और इसके बाद का जो इतना जो पर्शन है उसको हमको जो है वो 3D hammer पे मतलब अलग से track करना है क्योंकि यहां अगर देखा जाए तो यह hammer यहां से अगर नीचे क्या हो रहा है तो यह नीचे की तरह गिरता है तो यह बागी जो प्रोसेस में आपको बाद में बता हुआ तो यह हमारा जो फिलाल जो tracking है वो complete हो चुका है यहां से इस तरह से जो हमन अब यहां से हम जो है एडिट टारगेट पर जाएंगे और यहां से जो है हम सिलेक्ट करेंगे नलवान तो यह सिलेक्ट हो गया इसको ओके करेंगे अब यहां से हम करेंगे ओके में वाइंजेट जो है यह रहेगा सिलेक्टेट अब दोस्तों हमारा जो जो भी हमने ट्रैक सब्जेक्ट पे आ गया है कि इसको मिनिमाइस कर देते हैं अब दोस्तों हमको जो है थ्रीडी हैमर जो है वो लाना है तो उसके लिए हम क्या करेंगे यहां से लेयर में जाते हैं एक नियू सॉलिट ब्लैक रहेगा साइज वगर सब सेम रहेगा ओके अब इसके बात में इलिम को पालेट का इलिमेंट 3D जो उसका पैक है वो होना चाहिए लग इन होना चाहिए तो वो आप अगर डाउनलोड नहीं कि आपके पास नहीं है तो यूटूब पे वीडियो देखे काफी सारा वीडियो आपको जो मिल जाएगा आप वहां से जो इस प्लग इन को करेंगे और जैसे ही आप अगर यह वीडियो को पालेट का इलिमेंट 3D अगर आपने प्लग इन इस्टॉल कर लिया है तो यहां नेची आपको वीडियो को पालेट अप सुनाएगा और यहां से एलिमेंट 3D आ जाएगा तो इस पे हमको क्लिक कर देना है और इसके बाद मे प्रेंगे और यहां से फोर आहां से हम जो हमारा जो थीडी आप मॉडल है है मर पैक है तो वह हम परना है तो मैंने 3D model folder में और यहां देख सकते हैं 3D hammer ठीक है तो यहां source पर क्लिप करें तो यह cinema 4D में मतलब यह file is cinema 4D का file है यह जो file है यह मैं आपको दे दूंगा description में तो आप description के भी download कर सकते हैं और इसको हमको जो है open कर लेना है और इसके करने okay कि यह तो यह आप देख लिए यह जो है फिर हमर आगे है अपना फोर का 3D में है अगर कि यहां देखें तो आप देख सकते हैं यह पूरा जो है 3D model पैक है 3D है कि अब इसको जो है यहां से कर देते हैं तो हमारा जो hammer है यह आ चुका है अब इसको हम से कुझे हमको प्राइब डास ना है अपना फुट में नेहर दो आप हम यहां से जो घुट करेंगे और यहां जो है पार्टिकॉल्ड लुक इससे हम जाएंगे तो यहां पार्टिकुलर जैये पार्टिकल साइज है इसको हम को जो है कम करना है ताकि हमारा हमारे चोटा हो जाए और इसके बाद में हम यहां से इसको पगड़े देख लेते हैं अपना साइज सही रहना चीज़ हो गया यहां से रोटेशन बीटिशन में हम देख लेते हैं और इसको हमारा जो हैमर का थोड़ा पर्सिंग बचावा इसमें इसके हिसाब से हमको जो है परफेक्टली शेट कर देना है तो यह हमारा है यह हमर जो है सेट हो गया है अब देखें तो साइज वगरा मुझे लगता है सही है इतना साइज ठी जो है link करेंगे तो दो option है यहां से भी पकड़ किया आप इसको जो है नल पर link कर सकते हैं ठीक है या फिर इस वाले option पर click करेंगे और नल select कर सकते हैं तो यह जो है हमारा नल वान जो है इसके साथ parent हो गया है मतलब इसका जो भी tracking data है जो भी इसमें फीड है जो हमने track किया है हमारे hammer के साथ लिंक हो गया है और यहां से आप देखेंगे तो यह पूरा आपको at hammer के position में पूरा जाया ते यह अब यह हमने Hi, यहाँ आधही क्या था तो यहां आप देखेंगे तो एमर यहां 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 हमारा लास्ट है इसके बाद हमको जो आगी का है सिथ कर नहें है तो हम को हम को इसलेख करेंगे अपने कीव़र्ड पर रिप्रेश करेंगे पोजिशन पर हम की लॉक करते हैं उसके बाद मैं S Scale एस पर रेस करेंगे तो Scale आजाएगा और R परेस करेंगे तो रोडेशन आजाएगा तो Position Scale रोडेशन को जो है हमको की लॉक करना है और उसके बाद में हम जो है अपने वीडियो के लाज्ट पोजिशन यहां जहां पर हमारा हमर जो है कम होता है अब हम अपने हैमर का जो पोजिशन है इसको इस तरह से कि यहां कर गएते हैं और यहां से रोटिक्शन पर जहें इस तरह कि जो हां कि अपर वेक्री के वोजिशन कि तरह से तक कि हमारा हमन जो है उपर से इस तरह से हैं अब तो यह हमारा हो वेडिके आंपो इस तरह सो इस तरह स्वर्शन है हम उपर चुका है और जो लगां इसमें हम एक लिए और हम को करना हैं कि यहां अगर disturbing तो यहां जो हैमर है हमारे जो हैंड है उसके ऊपर नजर आ रहा है तो इसके लिए आपको जो है कैसे वही करना है इस वाले लेयर को सिलेक्ट करना है इसका डूब्लिकेट कर देना है और इस वाले लेयर को हमारे हैमर जो है इसके ऊपर ले जाना है और इसके पाद में आपको तो जो है रोटोस्कॉपी करना कैसे करना है आपको पता है आप यहां से जो है पेन टूल ले सकते हैं और पेन टूल में में जो है आप इस तरह से जो है रोडोस्कॉपी कर सकतें मास्किंग कि ऐसे अख mail तो इस तरह से देखिए आपका जो हाथ भी है यह हो गया और इसको किस तरह से रोडोस कपी करना है इसके बारे में जो है मैंने वीडियो बना रखा है और आपको पता भी होगा हर थ्री फ्रेम के बाद यहां से जो है आप इसको एंट प्रेस करेंगे और नास पाथ का जो की इसको अब करेंगे और हर तीन या चार फ्रेम के बारे में आपको जो है इस को जो पूरा है यही। तो काफी टाइम लगे हैं मैंने अपने वीडियो में कर रखा है इसी बतानी के लिए तो चलिए इसको मैं बैक कर देता हूं तो इस तरह से आपको पूरा रोडोस्कपी करना है तो यह जो प्रॉब्लम है आपका हैं का प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा वो चीज हो जा हैं तो यह थोड़ा डाक सा नजर आ रहा है तो इसमें हमको जो है एक लाइट इफेक्ट देना है लाइट करना है तो इसके लिए एक काम हम करेंगे कि एक लेयर में जाएंगे और लेयर में नियू में जाके हम जो है एक लाइट करेंगे लाइट रहेगा पैरलल लाइट ठ कि यह और इसके बाद में हम इसको ओग अगर देंगे है तो यहां हमारे जो पैरलल लाइट आ चुका है अब इसको जो है हम है थोड़ा उपर ले लेते हैं कि इसको इधर कि इस तरह से हम लाइट सेटिंग कर सकते हैं इसके बाद में जो हम यहांसे लाइट ड्राइट ट्रांस्फॉर्म में जाएंगे तो यहां पर इंट्रीट है आप इसको बढ़ा कि इसका जो बैटनेस है वो कंट्रोल कर सकते हैं कितना रखना है ठीक है अब इसका जो है पोजिशन वगएरा भी आप सेट कर सकें सही से अपने हिसाब से कर लिए तो गर्फ बारे में रहेगा तो आजका वीडियो बस इतनी ही उमीद्ध एक आज का वीडियो आपको पसंदा होगा पसंदा है तो प्लीज लाइक किजिए चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लिजए और बेल एकॉन को प्रेस कर लिजए इसके इलावा दोस्ता आपको कोई भी सवाल या सुजाब है तो नीचे कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट कर सकते हैं तो आज का वीडियो बस इतने ही मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक की लिखने बाद जाहें